Hello and welcome friends, welcome to India's number one ethical hacking course. आज का जो हमारा टॉपिक है वो रिलेटेड है cross site scripting को लेकर, यानी कि cross site scripting क्या होता है, cross site scripting अटैक किस तरह से किया जाता है। हालांकि ये वेब हैकिंग की सीरीज़ में आने वाला ही हिस्सा है, ये भी वेब हैकिंग से ही रिलेटेड है, लेकिन मैं सेपरेटली आपको इसे अच्छे से समझाना चाहता हूँ। तो पहले हम इसके बारे में जान लेते हैं कि ये होता क्या है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करेंगे cross site scripting. Cross site scripting एक वल्नरेबिलिटी है, एक कमी है जो कि वेब एप्लीकेशंस के अंदर पाई जाती है। इसकी मदद से कोई भी जो अटैकर है वो क्लाइंट साइड इंफॉर्मेशंस को इंट्रोड्यूस कराता है वेब सर्वर के अंदर, और अगर वो ऐसा करने में सक्सेसफुल हो जाता है तो फिर वो वेबसाइट से रिलेटेड बहुत सारी जानकारियों को निकाल सकता है। अगर हम बात करें cross site scripting अटैक के बारे में तो फ्रेंड्स ये अब ये पूरा होगा। Cross site scripting क्या होता है, होप सो ये आप समझ गए होंगे, यानी कि एक कमी होती है जो भी वेब एप्लीकेशंस के अंदर पाई जाती है। लेकिन cross site scripting अटैक्स में जो एक अटैकर होता है, पहले हमें समझना होगा कि सर्वर साइड और क्लाइंट साइड का अंतर क्या होता है। फ्रेंड्स, सर्वर साइड होता है यानी जब भी आप कोई क्वेरी फाइंड करते हैं किसी भी वेबसाइट के अंदर तो सर्वर जो होता है उस क्वेरी के अकॉर्डिंग आपको रिजल्ट दिखाता है। लेकिन अगर जो क्लाइंट है वो कोई मैलिशियस कोड सर्च करे तो ऐसी सिचुएशन में संभावना होती है cross site scripting अटैक होने की। तो cross site scripting अटैक में जो क्लाइंट होता है वो एक कोड की फॉर्म में, या हम उसे कह सकते हैं मैलिशियस कोड की फॉर्म में कोई भी चीज़ सर्फिंग करता है या इंजेक्ट करने की कोशिश करता है, इसीलिए इसे cross site scripting इंजेक्शन के नाम से भी जाना जाता है। तो वो एक मैलिशियस कोड, चाहे वो जावास्क्रिप्ट की फॉर्म में है चाहे वो एचटीएमएल की फॉर्म में है, तो उसे वो इंजेक्ट करने की कोशिश करता है, और अगर ऐसा करने में वो सफल हो जाता है तो वेबसाइट से काफ़ी सेंसिटिव जो इन्फॉर्मेशन है उन्हें वो चुरा सकता है या वेबसाइट को नुकसान पहुंचा सकता है। अब हम जानते हैं कि इसके अलग अलग टाइप्स कौन से हैं। फ्रेंड्स, cross site scripting अलग अलग तरह की होती है। एक होता है स्टोर्ड cross site scripting, दूसरा होता है रिफ्लेक्टेड cross site scripting और तीसरा होता है डोम बेस्ड। तो डॉक्यूमेंट्स बेस्ड जो होती है, हालांकि ये अभी क्लियरली एक्सप्लेन नहीं है, लेकिन सबसे पहले इसे फाइंड किया था अमित कैल्विन ने, और इसके अंदर एच टी एम एल कमांड्स का ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है, जो कि हम आगे प्रैक्टिकली जानने वाले हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं स्टोर्ड एक्सेसेस क्या होता है। स्टोर्ड एक्सेसेस होता है फ्रेंड्स, मेनली आप इसे कह सकते हैं सर्वर की तरफ से ये होता है। तो अगर कोई भी जो अटैकर है इस तरह के कोड्स को इंजेक्ट करता है जो कि सर्वर में पहले से स्टोर्ड हैं, तो उसे धीरे धीरे करके इंफॉर्मेशन जो सर्वर है वो शो करने लगता है। That is called stored XSS. Reflected XSS में क्या होता है कि जो वेबसाइट होती है एरर की फॉर्म में एरर की फॉर्म में जो इंफॉर्मेशन है वो हाईलाइट करना स्टार्ट करती है। तो इन दोनों में यही अंतर है स्टोर्ड में और रिफ्लेक्टेड एक्सेसेस में। अगर हम बात करें 2012 के बाद की तो फ्रेंड्स सर्वर और क्लाइंट एक्सेसेस की जो वर्किंग है वो थोड़ी बदल गई है। आप यहाँ पढ़ सकते हैं, जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया था, सर्वर साइड में क्या होता है कि सर्वर के अंदर पहले से ही अगर कोई कमी है, यानी कि उसकी किसी भी प्रोग्रामिंग को लेकर या उसके अंदर कोई डेटाबेस पहले से है, तो उसी का फ़ायदा उठाता है कोई भी अटैकर। और क्लाइंट में क्या होता है कि जो अटैकर है वो एच टी एम एल या फिर जावास्क्रिप्ट की कोई भी कोडिंग्स वहाँ पे भेजता है, तो मैलिशियस कोड भेजता है और उसके बाद उसे इन्फॉर्मेशन मिलना स्टार्ट हो जाती है। तो ये था हमारा टॉपिक की cross site scripting होता क्या है। अब इसे हमें कुछ डॉक्स की मदद से आपको बताऊंगा कैसे, किस तरह से हम इसे ढूंढ सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ डॉक्स मैंने लिखे हुए हैं। डॉक्स हेल्प करते हैं किसी भी पर्टिकुलर पेज तक हमें पहुँचने में। तो इन डॉक्स की मदद से जो एक्स एस एस है उससे रिलेटेड जो पेजेस हैं उन्हें हम आसानी से इंटरनेट पे फाइंड कर सकते हैं। तो फिलहाल अभी हमने इतना जाना है, फिर हम प्रैक्टिकली देखेंगे कि ये चीज़ें किस तरह से काम करती हैं। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you, good bye.